Back to Gyanvarsha. आज हम लोग डिस्कस करेंगे ELECTRON TRANSPORT CHAIN के बारे में। अब तक हमने ग्लाइकोलाइसिस डिस्कस कर लिया है, टीसीए साइकिल डिस्कस कर लिया और एनारोबिक में अगर हम बात करें तो हमने फर्मेंटेशन भी डिस्कस कर लिया है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे ELECTRON TRANSPORT CHAIN. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए ELECTRON TRANSPORT CHAIN के ये हम इंट्रोडक्शन बाद में पढ़ेंगे, पहले मैं आपको बेसिक्स बताती हूँ कि क्या होता है ELECTRON TRANSPORT CHAIN में। देखिए जो हमारे एनएडीएच और एफएडीएच आपको पता है आए थे टीसीए साइकिल से, टीसीए और ग्लाइकोलाइसिस से हमें एनएडीएच और एफएडीएच मिले हैं। तो उनमें क्या है, काफ़ी सारी, अ, आपके हाइड्रोजन एंड इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं। उन हाइड्रोजन और इलेक्ट्रॉन को यूज़ करके हम एटीपी बनाएंगे, ठीक है। हम क्या, ये माइटोकॉन्ड्रिया में होगा सब, तो माइटोकॉन्ड्रिया का ये सब काम है। तो अब समझिए होता क्या है, क्या होता है आपके, ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है। इस माइटोकॉन्ड्रिया की दो मेम्ब्रेन होती है, एक आउटर मेम्ब्रेन और एक इनर मेम्ब्रेन। ये इनर मेम्ब्रेन है, ठीक है। समझिए आप ध्यान से इस बात को। देखिए ये जो बीच में स्पेस है इसे हम बोलते हैं inter membrane space, inter membrane space, ठीक है। ये जो बाहर वाली मेम्ब्रेन है इसे बोलते हैं हम आउटर मेम्ब्रेन, और ये जो अंदर वाली मेम्ब्रेन है इन्हें, इसे बोलते हैं हम इनर मेम्ब्रेन। कहने के लिए इनर मेम्ब्रेन ही फोल्डिंग होती है, लेकिन मैं आपको सिंपल उसमें दिखा रही हूँ, ठीक है। इतनी बात आपको समझ आई। तो अब क्या होता है, हमारे बात करें इनर मेम्ब्रेन में, इनर मेम्ब्रेन में जो ये माइटोकॉन्ड्रिया है इसकी जो ये इनर मेम्ब्रेन है इसमें ये कॉम्प्लेक्सेस होते हैं प्रोटीन के, प्रोटीन के कॉम्प्लेक्सेस इसकी मेम्ब्रेन में होते हैं, ठीक है। तो ये जो भी आपको कॉम्प्लेक्स दिखा रहे हैं, complex one, third, second and fourth, ये कॉम्प्लेक्सेस इनर मेम्ब्रेन में माइटोकॉन्ड्रिया की में होते हैं। तो क्या करते हैं ये कॉम्प्लेक्सेस, आपको पता है टीसीए साइकिल होती है हमारी माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स आपको पता है ना, इनर मेम्ब्रेन के जो अंदर रीजन होता है, जैसे ये आपकी इनर मेम्ब्रेन है, ठीक है। अब ये जो रीजन है ये मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया है, ये इंटर मेम्ब्रेन है और ये मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया है। मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में टीसीए साइकिल होती है, तो वहां से एनएडीएच जो और एफएडीएच जो मिलते हैं उनमें हाइड्रोजन और इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं। वो हाइड्रोजन और इलेक्ट्रॉन यूज करके उनका ऑक्सीडेशन करके हम क्या करेंगे, एटीपी की सिंथेसिस करेंगे, ठीक है। तो क्या होता है, अब देखिए ये कॉम्प्लेक्स वन है, हम कॉम्प्लेक्स टू की अभी बात नहीं कर रहे, आप कॉम्प्लेक्स टू को अभी छोड़ दीजिए, अभी हम कॉम्प्लेक्स वन की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ के देखिए आप, ये कॉम्प्लेक्स वन है और ये आपकी इनर मेम्ब्रेन है, ये ऐसे सोचिए ये आपकी इनर मेम्ब्रेन है, ठीक है, और ये बाहर आउटर मेम्ब्रेन है।
सिंपल एक मैं बहुत ईजी तरीके से आपको बता रही हूँ। ये इनर मेम्ब्रेन है आपकी और ये आउटर मेम्ब्रेन है, ठीक है। ये आपका पूरा माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स वन में क्या होगा, आपका इनर मेम्ब्रेन में बैठा हुआ है कॉम्प्लेक्स वन, एनएडीएच आया, उसने एनएडीएच को लिया और ऑक्सीडेशन कर दिया उसका। तो ऑक्सीडेशन होने पे एक हाइड्राइड आयन रिमूव हुआ। एक हाइड्राइड आयन में एक प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। एक हाइड्राइड आयन में एक प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। जब हाइड्राइड आयन रिमूव होंगे, सुनिएगा, तो इलेक्ट्रॉन जाएगा, इलेक्ट्रॉन जाएगा तो वो क्यू के पास जाता है। मैं अभी आपको शॉर्ट में बता रही हूँ, फिर हम पूरा डिटेल वर्जन इसका पढ़ेंगे। वो क्यू के पास जाएगा इलेक्ट्रॉन, क्यू के आपका यूबिक्विनॉन, हम सब चीज़ के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। क्यू से फिर जाएगा वो कॉम्प्लेक्स थर्ड के पास, कॉम्प्लेक्स थर्ड से वो जाएगा साइटोक्रोम सी में, साइटोक्रोम सी में वो जाएगा फिर साइटोक्रोम फोर्थ के पास, कॉम्प्लेक्स फोर्थ के पास। कॉम्प्लेक्स फोर के पास जाने के लिए यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन को पकड़ने के लिए बैठी है हमारी ऑक्सीजन, ठीक है। जब वो ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन फ्यूज होगा, मीन्स मिलेगा, तो एक एच टू ओ मॉलिक्यूल बनेगा, एच टू ओ मॉलिक्यूल। और, और इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं और हाइड्राइड आयन जो हैं, जो हाइड्राइड आयन है वो आपके, ये आउटर मेम्ब्रेन है, ये इनर मेम्ब्रेन है, तो इन दोनों के बीच के स्पेस को अभी क्या बताया मैंने, inter membrane space. Hydride ion यहाँ पर जाएंगे, हर बार हाइड्राइड आयन जाएंगे, हाइड्राइड नहीं हाइड्रोजन आयन। और ये हाइड्रोजन आयन इतने सारे हो जाएंगे कि ये स्पीड से आएंगे और यहाँ पे कॉम्प्लेक्स और बैठा होता है, कॉम्प्लेक्स फिफ्थ जिसे हम बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स फाइव, वो इस स्पीड से आएंगे कि वो एटीपी की सिंथेसिस में हेल्प करेंगे। कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ये सब मैं आपको बताऊंगी। इतना समझ आया आपको? देखिए क्या होगा, दोबारा देखिए, एनएडीएच और एफएडीएच है, एनएडीएच है, पहले हम एनएडीएच की बात करते हैं, कॉम्प्लेक्स वन में वो अपना इलेक्ट्रॉन देगा क्यू को, क्यू देगा कॉम्प्लेक्स थर्ड को, कॉम्प्लेक्स थर्ड साइटोक्रोम सी को, कॉम्प्लेक्स साइटोक्रोम सी कॉम्प्लेक्स फोर को, ठीक है। इलेक्ट्रॉन इस तरीके से मूव करेंगे और एक हाइड्राइड आयन में एक हाइड्रोजन और दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो हर बार हाइड्रोजन भी जाएंगे इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में, हर बार कॉम्प्लेक्स से, ठीक है। जब जो कॉम्प्लेक्स से इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में जाएंगे हाइड्रोजन आयंस, तो क्या होगा, हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अब हाइड्रोजन आयन की इतनी ज़्यादा कंसंट्रेशन है तो वो दोबारा अपनी, क्योंकि पीएच बहुत कम हो गई, तो पीएच दोबारा वही नॉर्मल पीएच पे आने के लिए यहाँ पे कॉम्प्लेक्स फाइव बैठा होता है, हाइड्रोजन आयन आते हैं स्पीड से, एडीपी बैठा होता है, एडीपी एटीपी में कन्वर्ट हो जाता है with the help of this hydrogen ion की, हाइड्रोजन आयन की वजह से। मैं आपको बताऊंगी कैसे होगा ये पूरा प्रोसेस, ठीक है।
तो अब हम पहले बेसिक्स पढ़ते हैं इसके। तो बेसिक्स पढ़िए, देखिए electrons are transferred from NADH या एफएडीएच। यहाँ पर हमने अभी बात की एनएडीएच की, ये चीज़ देखिए, ऐसे ही सेम कॉम्प्लेक्स टू में एफएडीएच है, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स टू से एफएडीएच से इलेक्ट्रॉन आए, इलेक्ट्रॉन क्यू के पास गए, क्यू से complex third cytochrome C, then complex four के पास चले गए। समझ आया आपको? अब देखिए क्या होगा, electron are transferred from NADH और FADH two to oxygen, oxygen के पास जाएंगे electrons through a series of electron carriers present on inner mitochondrial membrane में। मैंने आपको बताया कॉम्प्लेक्सेस बैठे हुए हैं, ठीक है। अगर हम प्रोकैरियोट्स की बात करें, हमें पता है प्रोकैरियोट्स में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, सेल ऑर्गेनेलीज नहीं होते हैं, तो उसमें कहाँ ये प्रोसेस होगी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, ठीक है। Next, the electrons start with very high energy, electron बहुत ज़्यादा एनर्जी से स्टार्ट करते हैं and gradually lose it as they pass along the chain. Each complex in the chain has a greater affinity for electron. Her complex के पास एफिनिटी ज़्यादा होती है इलेक्ट्रॉन को खींचने की, तभी तो वो देखिए जैसे कॉम्प्लेक्स वन है यहाँ पर, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स थर्ड है, तो तभी तो वो इलेक्ट्रॉन को खींच पाएगा। अगर उसके पास हाई एनर्जी नहीं होगी इलेक्ट्रॉन को खींचने की तो कैसे खींच पाएगा। That is reduction potential than its predecessor and electron pass sequentially from one complex to another until they are finally transferred to oxygen which has the highest affinity for electrons. Highest affinity किसके पास है? इसके पास, लास्ट वाले कॉम्प्लेक्स के पास, कॉम्प्लेक्स फोर्थ के पास, ठीक है। अब हम इसके मेन पॉइंट्स पे चलते हैं। देखिए क्या होता है, देखिए जैसे जैसे मैं आपको समझा रही हूँ वैसे वैसे समझते हुए चलिए। ये आपका कॉम्प्लेक्स वन है, ठीक है। अब ये कॉम्प्लेक्स वन है, इसके ये इसके पास एनएडीएच से कॉम्प्लेक्स वन एनएडीएच से एनएडी प्लस में कन्वर्ट होगा, एक हाइड्रा ऑक्सीडेशन होगा, एक हाइड्राइड आयन रिमूव होगा। तो देखिए अब मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से होता है। देखिए ये कॉम्प्लेक्स वन है, एनएडी से एनएडी प्लस एक हाइड्राइड, तो ये पहले अपना इलेक्ट्रॉन देगा एफ एम एन को, ठीक है। पहले देगा ये अपना electron F F M N को, देन इसमें ये इसमें प्रोस्थेटिक ग्रुप होते हैं F M N F E S. तो कॉम्प्लेक्स वन के पास ग्रुप होता है एफ एम एन, देन ये अपना इलेक्ट्रॉन देगा एफ ई एस को, आयरन सल्फर को, ठीक है। देन आयरन सल्फर से जाएगा क्यू के पास, यूबिक्विनॉन के पास, ठीक है। आप समझ रहे हैं। पहले एन ए डी एच में ये प्रोस्थेटिक ग्रुप है एफ एम एन और एफ ई एस, तो एन ए डी एच जो है अपना इलेक्ट्रॉन एफ एम एन को देगा, देन एफ ई एस को देगा, देन वो क्यू के पास जाएगा, ठीक है। क्यू से क्यू रिड्यूस्ड हो जाएगा, ठीक है। जब क्यू रिड्यूस्ड हो जाएगा तो वो यूबिक्विनॉल बन जाएगा, आप समझे। जब क्यू रिड्यूस्ड हो जाएगा तो वो यूबिक्विनॉल बन जाएगा, यूबिक्विनॉन से। जब ये फिर जो इलेक्ट्रॉन है वो कॉम्प्लेक्स थर्ड के पास जाएगा, समझ आई इतनी बात। कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से कॉम्प्लेक्स थर्ड के पास गया। अब कॉम्प्लेक्स, इसमें कॉम्प्लेक्स थर्ड में क्या होगा, देखिए मैं आपको बताती हूँ।
कॉम्प्लेक्स थर्ड के पास जाने के बाद वो उसके पास दो रास्ते होते हैं जाने के इलेक्ट्रॉन को। क्यू एच देखिए क्यू एच टू पे चला गया, क्यू एच रिड्यूस्ड हो गया ये। अब ये क्यू एच टू से ये जाएगा आयरन सल्फर के पास, ठीक है, इसमें भी प्रोस्थेटिक ग्रुप होते हैं। आयरन सल्फर से जाएगा साइटोक्रोम सी वन में, साइटोक्रोम सी वन में, साइटोक्रोम सी वन से जाएगा साइटोक्रोम सी में, ये साइटोक्रोम सी है, आयरन सल्फर से साइटोक्रोम सी वन में और साइटोक्रोम सी वन से सी में। दूसरा रास्ता इसके पास क्या होता है, दोनों रास्ते को फॉलो करता है। दूसरा रास्ता क्या होता है इसके पास, ये पहले जाता है साइटोक्रोम बी में, बी में भी बी एल पर लो एफिनिटी होती है इसकी, ठीक है। देन इसके बाद जाता है ये बी एच के पास, हाई एफिनिटी होती है साइटोक्रोम बी की, ठीक है। देन ये क्या करता है, यहाँ पे यूबिक्विनोन पड़ा होता है, उसे रिड्यूस्ड कर देता है और क्यू एच टू बना देता है। समझ आया आपको? क्यू को क्यू एच टू बना देता है। आपको पूरी प्रोसेस समझ आएगी, मैं आपको बताती हूँ कैसे, आप कंफ्यूज मत होइए। देखिए कॉम्प्लेक्स वन में एन ए डी एच है, एन ए डी प्लस में होगा कन्वर्ट, एक हाइड्राइड आयन रिमूव होगा, एक प्रोटॉन, दो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन गई, हम हाइड्रोजन आयन की आयन बाद में बात करेंगे, पहले इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं। इलेक्ट्रॉन गए, पहले वो जाएगा एफ एम एन के पास, क्योंकि इसमें प्रोस्थेटिक ग्रुप है, ये पहले एफ एम एन के पास जाएगा, देन आयरन सल्फर के पास जाएगा, देन आयरन सल्फर के पास जाने के बाद वो कोएंजाइम क्यू के पास जाएगा। कोएंजाइम क्यू अभी ऑक्सीडाइज्ड है, अब वो रिड्यूस्ड होगा क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, तो वो रिड्यूस्ड होगा तो क्यू एच टू बन जाएगा, ठीक है, क्यू एच टू, ठीक है। देन वो कॉम्प्लेक्स थर्ड के पास जाएगा। अब कॉम्प्लेक्स थर्ड के पास दो रास्ते हैं, कॉम्प्लेक्स थर्ड के पास दो रास्ते हैं, वो दोनों रास्तों को फॉलो करेगा। पहले कॉम्प्लेक्स थर्ड से क्यू एच टू से इलेक्ट्रॉन जाएंगे आयरन सल्फर के पास, आयरन सल्फर से जाएंगे साइटोक्रोम सी वन में, साइटोक्रोम सी से जाएंगे साइटोक्रोम सी में, साइटोक्रोम सी वन से जाएंगे साइटोक्रोम सी में। पहले क्यू एच टू से आयरन सल्फर, आयरन सल्फर से cytochrome C one, cytochrome C one से साइटोक्रोम सी। दूसरा रास्ता क्या होता है साइटोक्रोम बी का, क्यू एच टू है, ठीक है, साइटोक्रोम बी में जाएंगे, बी में भी बी एल में, देन बी एच में, देन किस में जाएंगे, जो क्यू होगा, जो नॉर्मल एक क्यू पड़ा होता है यूबिक्विनोन, नॉर्मल यूबिक्विनोन पड़ा हुआ है, उसे रिड्यूस्ड कर देगा और क्यू एच टू बना देगा, ठीक है। देन साइटोक्रोम सी के पास अब इलेक्ट्रॉन चले गए, ठीक है। अब आप समझ आए आपको, साइटोक्रोम सी के पास इलेक्ट्रॉन आ गए दो। अब क्या होगा, साइटोक्रोम सी से अब वो जाएगा हमारा कॉम्प्लेक्स फोर्थ के पास। तो जब कॉम्प्लेक्स फोर के पास जाता है तो देखिए उसमें भी सीरीज है एक साइटोक्रोम, देखिए साइटोक्रोम सी है, ठीक है, वो साइटोक्रोम सी से जाएगा आपका पहले कॉपर ए में, ठीक है, कॉपर ए से जाएगा साइटोक्रोम ए थ्री में, साइटोक्रोम ए थ्री से जाएगा कॉपर बी में, ठीक है, और कॉपर बी से जाएगा इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास, कॉपर बी में, ठीक है। मेरे हिसाब से आ, ना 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 ना, यहाँ पर गलती हो गई थोड़ी सी। साइटोक्रोम सी में जाएगा पहले, देन साइटोक्रोम सी से आपका जाएगा कॉपर ए में, कॉपर ए से जाएगा साइटोक्रोम ए में, साइटोक्रोम ए से जाएगा आपका कॉपर बी में, और कॉपर बी से जाएगा साइटोक्रोम ए थ्री में, ए थ्री से जाएगा फिर आपके ऑक्सीजन के पास, और वो एच टू ओ बना लेगा। मुझे पता है आप कंफ्यूज हो रहे हैं, अभी मत कंफ्यूज होइए, मैं आपको कराती हूँ। देखिए एन ए डी एच है, एन ए डी प्लस में एक हाइड्राइड आयन रिमूव हुआ, दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ गए आराम से। पहले F M N, then iron sulphur, coenzyme Q, coenzyme Q से कुछ नहीं, कॉम्प्लेक्स थर्ड में आपको भेजना है। क्यू एच टू है क्योंकि वो रिड्यूस्ड हो चुका है, क्यू एच टू से आप इसके पास दो रास्ते हैं, दोनों रास्तों को फॉलो करेगा। पहले जाएगा वो हमारा आयरन सल्फर के पास, ठीक है, आयरन सल्फर से देन हमारा जाएगा वो साइटोक्रोम सी वन में, और साइटोक्रोम सी वन से जाएगा साइटोक्रोम सी में, ठीक है। दूसरा रास्ता उस पर क्या होगा फॉलो करने का कि बी एल, बी एल से बी एच, बी एच से जो यूबिक्विनोन पड़ा हुआ है उसे रिड्यूस्ड कर देगा, खा, खाली यूबिक्विनोन जो है उसे रिड्यूस्ड कर देगा। देन कॉम्प्लेक्स फोर के पास चला गया, कॉम्प्लेक्स फोर से क्या होगा, साइटोक्रोम सी से कॉम्प्लेक्स फोर में जा रहा है तो साइटोक्रोम सी से वो कॉम्प्लेक्स फोर में क्या पड़ा हुआ है, कॉपर ए, कॉपर ए को इलेक्ट्रॉन देगा। देन कॉपर ए किसे इलेक्ट्रॉन देगा, साइटोक्रोम ए को। देन साइटोक्रोम ए किसे इलेक्ट्रॉन देगा, कॉपर, कॉपर बी को। देन कॉपर बी किसे इलेक्ट्रॉन देगा, साइटोक्रोम ए थ्री को। ए थ्री किसे देगा, ऑक्सीजन को, ठीक है। यही करना है बस, इसमें कुछ नहीं करना। सेम कॉम्प्लेक्स सेकंड के लिए देखिए, आपको पता है टीसीए साइकिल में सक्सीनेट से फ्यूमारेट जब बनता है तो F A D H two release होता है। F A D H two का जब ऑक्सीडेशन होगा तो एफ ए डी बनेगा, हाइड्राइड आयन अगेन रिमूव होगा। तो इसमें कॉम्प्लेक्स, बस कॉम्प्लेक्स सेकंड में क्या है आपको सीरीज रखनी है। इसमें F M N then iron sulphur जा रहा है, इसमें F A D, F A D and iron sulphur then coenzyme Q से सेम वही चलना है जो आपका चलता है इलेक्ट्रॉन ऑफ सीरीज। इतना समझ आया। अब देखिए यहाँ पर आपका जब एन ए डी से N A D H, N A D H से एन ए डी बना तो चार इलेक्ट्रॉन इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में जाएंगे। देखिए ये इनर है, ये आउटर मेम्ब्रेन है, ठीक है, बीच की जो स्पेस बची ये इंटर मेम्ब्रेन स्पेस बची, तो जो ये चार इलेक्ट्रॉन इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में जाएंगे। कॉम्प्लेक्स थर्ड से भी चार इलेक्ट्रॉन जाएंगे और कॉम्प्लेक्स टू से टू इलेक्ट्रॉन जाएंगे। समझ आया? कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से चार इलेक्ट्रॉन जाएंगे, कॉम्प्लेक्स थर्ड से चार इलेक्ट्रॉन जाएंगे और कॉम्प्लेक्स फोर्थ से दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे। समझ आया आपको? ये बात हो रही है जब कॉम्प्लेक्स वन रिड्यूस्ड होगा। अगर कॉम्प्लेक्स टू रिड्यूस्ड हो रहा है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स टू रिड्यूस्ड हो रहा है तो क्या होगा, अगेन कॉम्प्लेक्स थर्ड से चार इलेक्ट्रॉन जाएंगे और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से जाएंगे। बात समझ आई? कॉम्प्लेक्स, बस याद रखिएगा, कॉम्प्लेक्स टू एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं देता है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में।
ठीक है, यहाँ पर देखिए एच आइंस भर गए। अब यहाँ पे एडीपी बैठा हुआ है, एच आयन बहुत स्पीड से आएंगे और अपनी एनर्जी से एटी, एडीपी को एटीपी में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, ये बेसिक फंडा है इसका। अब हम धीरे धीरे करके और अच्छी तरीके से समझते हैं। The four major respiratory enzyme complexes of electron transport chain in the inner mitochondrial membrane are. अब चार कॉम्प्लेक्सेस के आप नाम देखिए। आपको पता है कॉम्प्लेक्स फर्स्ट में एनएडीएच से एनएडी प्लस बना, तो एनएडीएच और कोएंजाइम क्यू के साथ बना। ये देखिए कॉम्प्लेक्स वन में एनएडी से कोएंजाइम क्यू के पास इलेक्ट्रॉन ही तो हमने भेजे हैं। तो देखिए यहाँ पर कॉम्प्लेक्स वन में एनएडी से कोएंजाइम क्यू रिडक्टेस और एनएडीएच डिहाइड्रोजिनेस कह सकते हैं। कॉम्प्लेक्स टू को देखिए, सक्सीनेट, अरे भाई सक्सीनेट से फ्यूमारेट बनता है तभी तो हमें F A D H two मिलता है, तो इसका थोड़ा सा नाम चेंज करा है, सक्सीनेट से कोएंजाइम क्यू रिडक्टेस, सक्सीनेट से भी कोएंजाइम क्यू के पास जा रहा है, सक्सीनेट से कोएंजाइम क्यू रिडक्टेस, इसमें एनएडीएच से coenzyme Q reductase. Complex third का नाम देखिए, कोएंजाइम क्यू, कोएंजाइम क्यू से स्टार्टिंग होती है और साइटोक्रोम सी के पास जाता है, कॉम्प्लेक्स थर्ड उसी के बीच में तो बैठा हुआ है, coenzyme Q cytochrome C reductase, या फिर हम कह सकते हैं cytochrome B C one complex, cytochrome B C one complex. समझ आया? क्योंकि दो पाथ होते हैं ना, एक आयरन सल्फर, आयरन सल्फर पे जाएगा, देन हमारा cytochrome C one, then cytochrome C. दूसरा रास्ता क्या है उसके पास, कोएंजाइम क्यू से बी पे, बी, बी, बी में भी बी एल पे, देन बी एच पे, और जो यूबिक्विनॉन बैठा हुआ है, और, यूबिक्विनॉन बैठा हुआ है यूबिक्विनॉल बनाना। ठीक है, कॉम्प्लेक्स फोर की हम बात करें तो साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज, क्योंकि वहाँ ऑक्सीजन के पास जाके इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे ऑक्सीजन के पास, तो साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए प्रोस्थेटिक ग्रुप, कॉम्प्लेक्स वन के पास एफ एम एन और एफ ई एस था, हमने देखा एन ए डी एच से पहले इलेक्ट्रॉन गया एफ एम एन के पास, एफ एम एन से गया एफ ई एस के पास, आयरन सल्फर के पास। कॉम्प्लेक्स सेकंड से भी एफ ए डी और आयरन सल्फर के पास। कॉम्प्लेक्स थर्ड की बात करें तो हीम और आयरन सल्फर, ठीक है, और कॉपर, कॉम्प्लेक्स फोर की बात करें तो हीम और कॉपर आइंस। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं अब हम। अब देखिए कॉम्प्लेक्स वन की अगर हम बात करें तो ये लार्ज और मल्टी सब यूनिट कॉम्प्लेक्स होता है ये। इसमें देखिए ऑक्सीडेशन होता है एनएडीएच का, एंड हमने देखा एनएडीएच का ऑक्सीडेशन होता है, एनएडी प्लस में कन्वर्ट होता है। इलेक्ट्रॉन जो है पास होते हैं एनएडीएच से कोएंजाइम क्यू में, लेकिन कैसे पास होते हैं, एक एफएमएन होता है, छः से सात क्लस्टर होते हैं आयरन सल्फर के। ठीक है, मैंने बताया ना एफएमएन के पास जाएगा, एफएमएन से आयरन सल्फर के पास, देन यूबिक्विनॉन के पास जाएगा, यूबिक्विनॉन रिड्यूस्ड होगा और यूबिक्विनॉल बनाएगा। ठीक है, during transport of each pair of electron from NADH to coenzyme Q, complex one pumps चार प्रोटॉन को पंप करता है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में। भी बताया चार, कॉम्प्लेक्स फोर करेगा, चार प्रोटॉन को पंप करेगा इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में। ठीक है, Across the inner mitochondrial membrane, उसके across means inter inter membrane जो स्पेस होती है वहाँ पर। अब हम बात करते हैं कॉम्प्लेक्स सेकंड की या कोएंजाइम क्यू की। पहले कोएंजाइम क्यू के बारे में पढ़ना पड़ेगा क्योंकि बीच में तो वही आ रहा है ना। तो ऑल्सो नोन एज यूबिक्विनॉन, भैया यूबिक्विनॉन स्टेट में ही तो है क्यू, ठीक है। क्यू से वो क्यू एच टू जब बनता है तो उसे बोलते हैं यूबिक्विनॉल। देखिए कैसे ये लिपिड सॉल्यूबल होता है, पहले ध्यान, बात ध्यान रखिएगा, ये लिपिड सॉल्यूबल है। अब आप बताइए जब ये लिपिड सॉल्यूबल है तो ये इजीली डिफ्यूज हो जाएगा ना लिपिड बाई लेयर में, ठीक है। तो लिपिड सॉल्यूबल बेंजोक्विनोन है, link to number of isoprene units. इसकी थ्री रेडॉक्स होती है, फुली ऑक्सीडाइज्ड है जब ये, तो इसे हम बोलेंगे यूबिक्विनॉन। पार्शियली रिड्यूस्ड हो गया तो यूबी सेमीक्विनॉन, और फुली रिड्यूस्ड हो गया तो यूबिक्विनॉल। मैं कहती हूँ ना यू क्यू से क्यू एच टू बन रहा है, तो क्यू एच टू बन रहा है तो मतलब फुली रिड्यूस्ड हो चुका है ये, इलेक्ट्रॉन जब जा रहे हैं। Only electron carrier in the ETC which is not a protein bound prosthetic group, free diffusal within the lipid bilayer of the inner mitochondrial membrane. इतना बात समझ आया। अब कॉम्प्लेक्स सेकंड पे देखिए, कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से भी यूबिक्विनॉन के पास जाना है, कॉम्प्लेक्स सेकंड से भी यूबिक्विनॉन के पास जाना है इलेक्ट्रॉन, लेकिन डिफरेंस कहाँ है, जब कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से यूबिक्विनॉन के पास जाएगा तो चार जो चार प्रोटॉन है वो इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में जाएँगे, और अगर कॉम्प्लेक्स सेकंड से यूबिक्विनॉन के पास जाएगा तो कॉम्प्लेक्स सेकंड एक भी प्रोटॉन को पंप नहीं करता है। देखिए कॉम्प्लेक्स सेकंड के बारे में अगर हम पढ़ें, succinate dehydrogenase and inner mitochondrial membrane enzyme होता है, ये हमारा टीसी साइकिल में हम पढ़ चुके हैं इस बात को। ये बाउंड एंजाइम होता है, ये integral component of complex second. ये क्या करता है, सक्सीनेट को फ्यूमारेट में जब कन्वर्ट करेगा तो एफ ए डी एच टू मिलता है। Electron are transferred first to F A D, F A D S से, F A D H two से जब उसका ऑक्सीडेशन होगा और एफ ए डी बनेगा तो हाइड्राइड आयन रिमूव होगा तो इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे। अब वो इलेक्ट्रॉन्स जो है एफ ए डी के पास जाएँगे, देन एफ ए डी से आयरन सल्फर के पास जाएँगे। F first to F A D, then to iron sulphur and final to to coenzyme Q two, coenzyme Q. दोबारा सुनिए, कॉम्प्लेक्स फर्स्ट में पहले वो जाते हैं एफ एम एन के पास, देन आयरन सल्फर के पास, देन कोएंजाइम क्यू के पास। कॉम्प्लेक्स सेकंड में वो पहले जाएँगे एफ ए डी के पास, देन आयरन सल्फर के पास, देन कोएंजाइम क्यू के पास। अल्टीमेटली जाना उन्हें कोएंजाइम क्यू के पास ही है। Not pump protons during transport of electrons across the inner mitochondrial membrane. Complex second में वो पंप नहीं करता है एक भी प्रोटॉन को across the inner mitochondrial membrane, और हम कह सकते हैं इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में वो एक भी प्रोटॉन को पंप नहीं करता कॉम्प्लेक्स सेकंड, कॉम्प्लेक्स लेकिन फर्स्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट कॉम्प्लेक्स थर्ड की अगर हम बात करें, complex third and complex second transfer electron to complex third via coenzyme Q. अब कॉम्प्लेक्स फर्स्ट भी और कॉम्प्लेक्स सेकंड भी दोनों जो है भेज रहे हैं कोएंजाइम क्यू को इलेक्ट्रॉन, ठीक है। यहाँ से भी जा रहा है कॉम्प्लेक्स सेकंड से और कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से भी।
Within complex third the electron released from coenzyme Q follow दो पाथ को फॉलो करता है। In one path the electron are transported by Rieske iron Rieske iron sulphur cluster, iron sulphur के पास जाएँगे, देन देन साइटोक्रोम सी के पास, then directly to cytochrome C. एक पाथ तो ये हो गया। In other path electron move through पहले बी टाइप साइटोक्रोम के पास, जिसमें भी B L and B H. देखिए जो बी एल है, B L means low affinity, B H means high affinity, ठीक है, H means high, low, L means low, तो B L and B H. And reduced oxidised coenzyme Q को, जो कोएंजाइम क्यू पड़ा है, क्यू पड़ा है उसे क्यू एच टू में बना देंगे, ठीक है, ये दूसरा पाथ है। During transport of each pair of electron from coenzyme Q to cytochrome C, complex third pump four proton across inner mitochondrial membrane. अब कॉम्प्लेक्स थर्ड भी चार प्रोटॉन को पंप करेगा। The mechanism involve in proton pumping, उसे हम बोलते हैं PROTON MOTIVE Q CYCLE, जो ये मैकेनिज्म इन्वॉल्व होती है प्रोटॉन को पंप करने में। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे साइटोक्रोम की, ठीक है। अब साइटोक्रोम के बारे में देखिए आप, इन्हें हीम प्रोटीन्स बोलते हैं, ठीक है। Mitochondria contain three class, mitochondria में तीन क्लास होती हैं साइटोक्रोम की, ए, बी और सी, ठीक है। अगर हम बात करें, दो बी टाइप के होते हैं, बी या, या तो आप बी एच या बी एल कह लीजिए, या B five six six, B five six two कह लीजिए। टू सी टाइप होते हैं, सी एंड सी वन अभी हम देख चुके हैं कि पहले हमारा सी वन में जाता है, देन सी में जाता है। कॉम्प्लेक्स थर्ड में आपने क्या देखा कि आयरन सल्फर के बाद पहले cytochrome C one, then cytochrome C, तो सी वन देन सी। और ए, ए के भी दो होते हैं, ए और ए थ्री, जो कि हम कॉम्प्लेक्स फोर्थ में पढ़ते हैं। कॉम्प्लेक्स फोर में हम क्या पढ़ते हैं, साइटोक्रोम सी से कॉपर ए में जाता है, देन कॉपर ए से साइटोक्रोम ए में, देन साइटोक्रोम ए से कॉपर बी में, देन कॉपर बी से साइटोक्रोम ए थ्री में, ठीक है, ये चीज़। The heme prosthetic group of A and B cytochrome, देखिए जो ए और बी साइटोक्रोम होते हैं वो टाइटली बाउंड होते हैं, लेकिन कोवलेंटली बाउंड नहीं होते प्रोटीन से, टाइटली होते हैं लेकिन कोवलेंटली होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। Where is heme group of जो सी टाइप साइटोक्रोम होता है वो कोवलेंटली बाउंड होता है। ए और बी कोवलेंटली नहीं होते लेकिन टाइटली होते हैं, लेकिन साइटोक्रोम सी कोवलेंटली बाउंड रहता है सिस्टीन से, ठीक है। साइटोक्रोम सी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एरोबिक ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट रहता है सारे। ये आपको पता है कंजर्व्ड है, अगर आपको इवोल्यूशनरी स्टडी करनी है तो आप साइटोक्रोम सी कंजर्व्ड रहता है। देखिए the degree of sequence homology in cytochrome C among species has been used as a evolutionary distance that separate species. Cytochrome C जो है पेरिफेरल प्रोटीन है, आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए साइटोक्रोम सी आपको यहाँ दिख रहा है, ये पेरिफेरल प्रोटीन है, ठीक है, साइटोक्रोम सी पेरिफेरल, और जबकि यूबिक्विनॉन लिपिड डिफ्यूजिबल है, वो अंदर बैठा रहता है।
और अगर हम देखें कि it is a peripheral protein of the inner mitochondrial membrane and via elect और इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन की वजह से ये वहाँ पे जुड़ा रहता है। और ये सब तो इतना कुछ खास है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट कॉम्प्लेक्स फोर की तरफ अब हम चलते हैं। मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आई होंगी चीज़ें जैसे जैसे मैंने आपको समझाई हैं। कॉम्प्लेक्स फोर जो है साइटोक्रोम सी, और उसे हम साइटोक्रोम सी बी ऑक्सीडेज कहते हैं। ये ट्रांसफ़र करता है इलेक्ट्रॉन को, ठीक है, जो साइटोक्रोम सी जो रिड्यूस्ड है वहाँ से ऑक्सीजन के पास। थर्टीन सब यूनिट होती हैं, दो हीम ग्रुप होते हैं, दो हीम ग्रुप होते हैं। कौन कौन से मैंने आपको बताया है, एक तो साइटोक्रोम ए और एक साइटोक्रोम ए थ्री, ठीक है। और थ्री कॉपर आइंस होते हैं इसमें, arranged as two copper centre. दो कॉपर सेंटर कौन कौन से हैं, copper A and copper B. Two heme group termed heme A and A three have distinct property because they are located in different environment within cytochrome C oxidase. The two copper centers are designated as A and B. दो कॉपर सेंटर हो गए। One copper, copper A contain two copper ions linked by bridging two cysteine residue. The second copper ion is coordinated by three histidine residue. Cytochrome C transport electron one at a time, एक बार में एक electron to the complex four. Within this complex electron are transfer first to, देखिए पहले कॉपर ए के पास जाएगा, then cytochrome A, then copper B, then cytochrome A three, then finally to oxygen. The ultimate electron acceptor yielding H two O. A total of four electron are transferred for each oxygen molecule reduced to two, देखिए रिड्यूस्ड हो रहा है दो वाटर मॉलिक्यूल में। आप इस बात को समझ रहे हो? मैं आपको समझाती हूँ कि ये क्या कहना चाह रहा है। देखिए ये जब आप देखिए हाफ ऑक्सीजन है, ठीक है, अब टू एच आइंस आएंगे तो एक एच टू ओ बनेगा। अगर चार एच आइंस आएंगे तो टू एच टू ओ बनेंगे। टू एच टू ओ बनाने के लिए चार प्रोटॉन जो है पंप होते हैं, ठीक है। अब समझ आया, चार प्रोटॉन बनाने के, अ, दो एच टू ओ बनते हैं तो चार प्रोटॉन पंप होते हैं। समझ आ रहा है आपको ये बात? मेरे हिसाब से आ रहा होगा। पहली बार में दो प्रोटॉन पंप होंगे जो कि कहाँ से आएंगे, हमारे एन ए डी एच से, और दो कहाँ से आएंगे, एफ ए डी एच से, तो दो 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 करके बारह। मेरे पता नहीं आप लोगों को समझे। जब ये एन ए डी एच देगा तो एक एच टू ओ बनेगा और दो हाइड्रोजन आयन पंप होंगे। जब ये F A D H two देगा तो अगेन दो इलेक्ट्रॉन आएंगे, फिर एक एच टू बने, एच टू ओ बनेगा और फिर दो हाइड्रोजन आयंस पंप होंगे, ठीक है। मेरे हिसाब से आपको ये पूरा समझ में आया होगा। अभी इसके इनिबिटर्स रह गए हैं, इसके इनिबिटर्स जो हैं हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, और फिर हमें प्री-, उसी लेक्चर में मैं प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस भी आपको, आपके साथ डिस्कस करूंगी, ठीक है। तो ये जो मटेरियल है मैं Gyanvarsha telegram channel पर अपलोड कर दूंगी, और कोई भी क्वेरी हो आप मुझे gyanvarshaquery@gmail.com पर मेल करके पूछिएगा। अगर आपको ये नहीं समझ में आया हो तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं दोबारा आपको, अ, समझाने की कोशिश करूंगी, एक और वीडियो बना दूंगी मैं उस पर दोबारा आपको पूरा दोबारा फिर से समझाऊंगी, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। Thank you.